Welcome to the Learning Box by Puntoon Kids. I hope आप सभी को सब वीडियोस में बहुत मज़ा आ रहा है। सो, आज हम कुछ अलग करेंगे, वो है Float and Sink, मतलब तैरना और डूब जाना। हाँ, तो आज मेरे पास क्या है, एक टब है जिसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी भर के रखा है। और आज हम क्या दिखाएंगे, हम एक Float और Sink का एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम देखते हैं कि कुछ चीज़ें पानी के अंदर डूब जाते हैं, जिसे हम कहते हैं Sink होना। डूबना मतलब Sink हो जाना। और क्यों डूबते हैं? क्योंकि वो थोड़ा हैवी होते हैं, वो थोड़े हैवी होते हैं, थोड़ा उनका वजन ज़्यादा है। और जो चीज़ें हल्के होते हैं, जिनके वज़न थोड़ा कम होता है, जो हल्के होते हैं, वो पानी के ऊपर तैरते हैं, जिसे हम Float कहते हैं। So let me start. So मेरे पास क्या है, एक स्माइली मैग्नेट है जो बहुत प्यारा है। सो ये इसके पीछे मैग्नेट लगा हुआ है, तो ये थोड़ा हैवी हो जाता है, थोड़ा भारी हो जाता है। तो जब मैं इसे पानी में डालूंगी, क्या हुआ, वो Sink हो गया क्योंकि उसमें मैग्नेट लगा हुआ है, सो वो हैवी है। और ये है मेरा sunflower, yellow yellow bright sunflower, पीले रंग का फ्लावर जो मैं अब पानी में छोड़ रही हूँ। और क्या हुआ, पानी में तैर रहा है क्योंकि बहुत हल्का है। वैसे ही मेरे पास है एक प्लास्टिक की चम्मच। हम सभी को पता है प्लास्टिक की चम्मच बहुत हल्की होती है, है ना। और एक है मेरे पास स्टील की चम्मच जो काफ़ी भारी रहती है। तो हम बच्चे यूजुअली क्या यूज़ करते हैं, प्लास्टिक की चम्मच यूज़ करते हैं खाने के लिए। तो let me सी, मैं प्लास्टिक की चम्मच को पानी में डाल रही हूँ और क्या होने लगा है, Float हो रही है, वो तैर रहा है क्योंकि वो बहुत हल्का है। और ये जो मेरी स्टील की चम्मच है, भारी है ना, तो हम इसे पानी में डाल के, आ क्या हो गया, डूब गया पानी में, वो अंदर डूब गया। अब है मेरे पास एक प्लास्टिक फोर्क, चलो इसको भी डाल के देखते हैं क्या हुआ।
आ, ये भी तैर रहा है। और ये जो मेरी स्टील का कांटा है उसे क्या करते हैं हम? लेट्स सी, पानी में डाल के वो भी, ओप्स, वो तो डूब गया। क्यों डूबा? यस, क्योंकि वो भारी होता है, उस वो थोड़ा हैवी है, जबकि मेरी जो प्लास्टिक की चम्मच और कांटा है वो थोड़ा हल्का होता है, वो वेट में हल्का है तो वो फ्लोट करता है। चलो अब हम कुछ और देखते हैं। Let me try something different, कुछ अलग। मेरे पास है एक कांच का, कांच की कटोरी और ये है एक कांच की प्लेट। कांच की प्लेट को हम डाल रहे हैं और क्या हो गया? उप्स, ये तो पानी में डूब गया। और ये कांच की कटोरी, लेट्स सी क्या हो रहा है। आ, आ, ये तो तैर रही है। क्यों? है दोनों कांच का, बट वो प्लेट भारी है तो वो पानी में डूब गई, और ये थोड़े हल्की है तो पानी में तैर रही है। पर मालूम है अगर मैं इसमें पानी डालती हूँ क्या होएगा? Let us try that. हम कोशिश करते हैं, इसमें हम थोड़ा पानी भर देते हैं। देखिए हमने इसमें थोड़ा पानी भर दिया है। अब मैं इसको छोड़ रही हूँ, क्या हो गया? वो डूब गई। क्यों? क्योंकि वो भारी था, उसको, उसमें जब हमने पानी डाला उसका वजन बढ़ गया और वो पानी के अंदर जाके डूब गई। तो ये है हमारे दो विपरीत अर्थक शब्द, ये है तैरना और डूबना, ये है ऑपोजिट्स। अब एक और लास्ट एग्जाम्पल जो बहुत मजेदार है, जो I am sure आप सभी के पास भी होएगा और आप उसको जरूर ट्राई करना। ये है हम लोग का ball. So let's try putting the ball. Ball डाले पानी में, क्या होएगा? हम्म, चलो, ये दिख रहा तो बहुत भारी है, हम्म, पर ये फ्लोट हो रहा है क्योंकि ये बॉल दिखने में तो बड़ा है पर है बहुत हल्का, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ हवा भरी है, तो ये है हल्का। और ये है मेरा एक पत्थर। अब ये पत्थर को अगर मैं पानी में डालूंगी क्या हो गया? वो डूब गया। पत्थर डूब गया क्योंकि पत्थर हैवी है। और ये मेरा बॉल दिखने में बड़ा है पर उसके अंदर सिर्फ हवा भरा है तो वो तैर रहा है। सो आई होप आप सबको बड़ा मजा आया ये वीडियो देख के। सो प्लीज कोशिश करिए ये सब एक्सपेरिमेंट करना और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Bye and see you.